जब तक ये ब्रत चलता है ये हमेशा जमना तक पे जाकर रश्णान करते हैं कन्या जी का आगमन होता है कन्या जी ने पहले थिया वो सखियों ना आने जा रहे हो ना तो अपने बस्तर तो लेखे जा जाकर के गोपियों ने अश्णान करना सुरू किया निर्वस्त्र होकर गोपियां जल में अश्णान कर रही है जो अनुचित है कंगा में शर्यू में अश्णान निर्वस्त्र होकर करना अनुचित है कनहिया जी ने चीर चुरा लिया और ब्रज की बालाओं से कनने लगे जाओ अपना चीर तो उठा लो अरे यहां कोन है तब उन्होंने का अरे मुर्खा तुम इस्तरी हो और इस जल के अंदर वर्ण देवता का नास होता है मर्यादा नस्ट होती है इसलिए गंगा में यमुना में निर्वस्त्र होके अस्नान नहीं करना चाहिए यह ध्यान रखाना है मध्यांतर में गंगा में चरण नहीं रखना चाहिए अस्नान की विधी है कि अगर आप गंगा यमुना में अस्नान करने जा रहे हो तो सबसे पहले उसको बंदन करो मस्तक पे लगाओ भाव करो फिर उसमें डुबकी लगाओ साबून सेंपोग ये सब चीजे नहीं लगाने चीजे जो उसका भाव है गंगे तव दरसनात उति है अब एकादसी का समय आया है एकादसी ब्रत करने के बाद स्वयम बावा नंद अश्टनान करने चले गए हैं और वरुन देवता के लोग वरुन के देवूत नंद बाबा को पकड़ के ले गए वरुन लोक में सत्य और मर्यादा इसमें कोई रिस्त नहीं होते सत्य सिर्फ सत्य होता है वरुन देवता को कह देना चीए ना ये तो भगवान कृष्ण के पिता हैं गल्ती हो गई होगी चोड़ दो क्यू लेगे अपि बरुन लोक बरुन के दोथ इनको पकड़ करके ले गए हैं क्रिष्ण को ग्यान होता है और क्रिष्ण अपने पिता को छुड़ाने के लिए बरुन लोक में पहुशते हैं बरुन ने प्रश्ण किया और जाते ही बरुन देवता ने भगवान की पूजा किया अराधना किया चर्णाम्रती लगाया थोड़ा पता नहीं लग रहा है तिता को कैद में रख दिया और पुत्र के पूजा हो रही है तो जब बाते धर्म कर्म की हो तो कर्म बीर क्या कर्म करें भवान देवना ले साश्टांग दंडवत किया प्रनाम किया और कहने लगे त्राहिमाम गोविंदा यत्राहिमाम गोविंदा यत्राहिमाम कारण पूछा बुले प्रभो मर्यादा और योगीश्वर ये दोनों अवतार आपके ही है महराज भगवान राम पौरुष है पुरुष उत्तम है भगवान राम पौरुष है और पुरुष उत्तम है आप योगीश्वर हैं आप मर्यादा है रचाने वाले हैं मेरे प्रभू पहला कारण आपको पिता को लाने का ये था कि अगर मैं वहाँ आकर के दर्सन करता तो आपके दर्सन लाव और उसका फल उससे मोक्ष आपके हृदे से अस्पंदन आपकी कृपा की पात्रता सिर्प मुझे प्राप्त होती लेकिन इस कृत के कारण इस कारण अगर आप मेरे प्रभू बरुन लोक में आगे तो सारा ब कारण कुछ भी हो दर्सन करना था दया निदा अब दूसरा कारण प्रभू जी आपके पिता जी को जो लाया गया वो सामाजिक मर्यादा जमुना जी को ने जमुना जी को ने कनहिया जी की पत्रानी अब कनहिया की अगर पत्रानी है तो नंद की क्या हुई बहु हो जाना ची यह आधिरात के उदर नहीं कि अनि सांसारिक मर्यादा है कि जहां हमारी बहु बेटियां हो उन्चे हमें थोड़ा सा मर्यादा बना करके ही रहना चाहिए और अगर यही नहीं करना तो गड़बल हो जाता नहीं वो बात अलग है कि अब फैसन उतर गया अब भाते संस्कृति ने आ करके सब सत्यानास कर दिया बाकि हमारा परदा ही हमारी दोलत है अम्बया सिख्वाजी गलती से आपका तो सब अनुभव होगा यहां तो प्रिक्टिकल अनुभव नहीं है किताभी ज्यान है गलती से अगर मेरी बहन के है ना कान में चोने का पहणवादो ना सोने का लंबा बाला दोनों कान में नहीं और गाव में साधी हो ना तो अगर मानलो पहले देवी जी का घूंगट यहां तक रहता होगा ना तो उसे दिन ऐसा हो जाएगा अर आवाज जेंगे अरे ओ भैया सर्मा जी सर्मा जी उधर वाला ने अरे जब तक कोई यह ना केदायाएगे तमारो बालीचे ने सांग बहुत अच्छा अतिसाई शुंदर आप्रतीम तब तक वो दिखाती है अक क्योंकूं की जूंटी तारिप सुन शुनने की आज़त है और इस तरी की सुंदर्ता ही उसका सबसे बड़ा सत्रू है अहिलिया क準 दोस्त नहीं था हुआ अहिलिया तीस से सुंदर थी इसलिए इंद्र की कुदृष्टी पड़ी पड़ी एंद्री की कुद्रिष्टी पड़ी चंद्रमा ने साक्षर्टा दिया और उनके पत्ती ने कह दिया जाओ आज से पत्थर हो जाओ पत्थर बन गई लेकिन पत्थनी ने नहीं कहा मेरा क्या दोस है मैं तो सुन्दर हूं लोग चलेंगे तो देखेंगे तो फिर परदा भारत की परक्रिया उसमें रहो नहीं अहिल्या को स्राप दिया गया गौतम रिशी ने स्राप दे दिया कि जाओ पत्थर हो जाओ मेरे भाई बेहन अहिल्या ने यह नहीं कहा मेरा क्या दोस्ट है क्योंकि सर्वों पर थी उसे पति किया गया और जब भगवान ने राम का चरण लगा न उद्धार हो गया तो भगवान ने पूछा भी भगवान ने पूछा आपको जो है बुरा नहीं लगा जब आपके पति ने स्राप दिया तो नहीं कहा नहीं कि मूनी साप जो दी न आति भला की न दोरो कर जो रिभनी ज़े मूनी साप जो दी न आति भला की न दोरो कर जोरी बिदेंधे पर्हे परसत पदपावन भगवान के चरण लगते ही उस पत्थर के अंदर से तेज पुंज सरूप में अहिल्या सुन्दर काम देव की पत्नी से सुन्दर रूप में आ गई रती से भी सुन्दर रूप में तब भगवान ने पूचा आपके पती ने आपको स्राप दिया बुरा तो नहीं लगा बोले नहीं मेरे तो आभार प्रगट करते ही हूँ मेरे पती देव का क्योंकि अगर मेरे पती ने स्त्राप नहीं दिया होता तो आज मुझे आपके चरण का रज नहीं मिला होता मैं भवव सिंदू से नहीं तरी सबसे बड़ा भाव किसका होता है सुन्दर्ता लेकिन वाह सुन्दर्ता कि नहीं है जमाना खराब हो गया क्या करें साथ हमारे महापुरुष हमारी बुढ़ी माताएं बिंदी लगाती थी प्रमाण था आउरत के पत्नी के धर्मांगनी के स्रीमती जी के मस्तक पे अगर बिंदी लगे तो सुहाग के लिए माग में शिंदूर है तो दीरगाई होता है उसका पती तूटे हुए सीसे को कभी नहीं देखा जाता था शिंदूर अगर जमीन में गिर जाये तो आचल से उठाया जाता ये भारत की परंपर है हमारी माताएं कहती थी आज मैं सिंगार कर रही हूं ये सीसा गिर के टूट गया संभाल के जाना कहीं गलत संकेत है लगिन अब तो उल्टा हो गया साथ अब ये सुआ की बिंदी कहा रहती है बात्रों के दर्वाजे पर तूँ यही रूख में भाद में लोंगे तुझे सिंदूर खतम हो गया वो मार कर आगया थी बिंदिया खतम हो गया क्या बताएंगे लेकिन मेरी बेनों भारतिय संस्कृती है हम भारतिय है हमारा परिचे हमारा गुन है हमारा कर्म है हमारा धेव है हमारा साधना है अगर यही फैसन का दोरा चमा करके माफ कर देना जो बोलने जा रहूं तोड़ा करवा लग सकता है अगर यही जीती चलता रहा तो समाज में निकले हुए बच्चों को कभी यह माता यह अस्तनपान नहीं कर पाएंगी और बच्चे भूखे मर जाएंगे बारतिये संस्कृती में साड़ी पहनती थी माता है पल्लू डाल कर अपने बच्चे का भूख मिटा देती वेजीन स्वाले कहां से पल्लू लाएंगे इसलिए बारतिये परिधान में रहो अपनी पारंपरिक जो आपके गुजरात के दृष्य हैं गुजरात के वरिक्ष्य उनको धारन क्या करो है मेरा निवेदन है उसमें आप सुसजित दिखते हैं और बहुत प्यारे दिखते हैं आदुनिक परिधानों से दूर रहिए बेस्टन कल्चर से दूर रहिए मेरी बेनों यह एक नाग है इसका बहुत बड़ा साइंटिफिक रिजन भी है ब्या स्पी में रहो बड़े शुन्दर दिखते वा इस बनावट के दुनिया में मत जाओ यहां पे शिरिफ रोग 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 मिलने वाला आनंद का संजोग कभी नहीं मिलेगा यह मेरा निवेदन रहेगा कि अगर भागवत कता श्रोण किया तो आज से कुछ चिजे छोड़ देना आध बाहर की ऐसी ऐसी चीजें हैं जो सरीर को बहुत नुक्सान परजाती हैं कन्हिया जी के अंदर यही तो खास श्रती कि गाय का दूद, गाय का घी, गाय का माखन खाते थे अनेक परिक्रियाओं से गुजरते हुए भगवान ने, अब एक इस्थिती का निर्माण आ गया है, राजनीती की बात करते हैं कुछ लोग, तो हन्वान से बड़ा कोई मांत्रिक नहीं सर्माजी, हन्वान से बड़ा कोई मांत्रिक नहीं, सिव से बड़ा कोई तांत्रिक नहीं, और हमारे कन्हिया से बड़ा कोई राजनीतिक नहीं कन्हिया से बड़ा राजनीति कोई नहीं है, कन्हिया आज गोपियों के भी सरात रचा रहे हैं, ब्रज में आनंद ले रहे हैं ब्रज की बालाएं, आज कन्हिया जी से नाराज हो गई हैं, अगर आपके प्रिय प्रियतम, जिससे आप अगाध प्रेम करते हो, आपको समय ना दे, थोड़ी सी नाराजगी रहेगी न, हसते इनलोग हसते, साइकालोजी एक बहुत बड़ा पर्ट है, अगर आपको बॉड बड़ी लेंगोज पढ़ना नहीं आएगा ना तो लाइफ फतम हो जाएगा, हसते हैं न, यह हसी भी बूट कुछ कह जाती है, नहीं कहती है, किसी के आनंद में आनंदी तो होकर जब आप हसते हैं तो दो दार दिखते हैं, और जब किसी में खुष होकर, तो कन्हिया जी की मुष्कान जान लेती है, है न, कि सामने मेरे जिस दिन वो आ जाएंगे, दूर सिकवे गिले सारे हो जाएंगे, बात करने लगेंगी आखे वहाँ, तेरे चंचल जुबा कुछ न कहता है, अब आताओं की भी जो मुष्कान व्यंगता है, अगर माताओं से कोई चीज कहों स अगर किछी से कहों, यह चीज अच्छी लगती है, तो समझ जाओ, इकन सेक्रिफाइज हो, सीज नौट सेटिस्पाइट, अगर वो यह कह दे, यह ले आओं आपके लिए, देख लो, मतलब वो लाइक ने कर रहा है, और अगर उसे कह दे, यह करना है आपको, जैसी आपकी प्रिक्षा प्रभुजी, मेरे प्रियतम, मेरे स्वामी, तो समय लोगत्कर लगा रहे हैं, बला के ताल रहे हैं, वचारी अभी बातना हो, और अगर कह दिया यह चीज करना है, यह टक से भी बोलते हैं, शीख लो, आप लोगों को काम आएगा, यहां तो किताबी ग्यान है अगर बोल दे, कि यह करना है करलू, यह भी सिंगल बोला तो ना, अगर बोल दे, गुजरात मा आवे गर्बोन दीवा, साय गर्बारमू छे, नक्या जावाना छे, मलब यह बोडी लेंग्वेज चे, फेमिली अंडरिस्टेंडेंग में जा माता अपने बेटे के चेहरों की पढ़ती है, कर नहीं जी ने सब का चेहरा पढ़ना सादू किया, और अगर बैठ करके जान देना, कारिकरम बैठ रहा भोजन बन रहा है, और आप जाकर घर पे बैठ गे, और आपने एक बार बोला, बोजन हो गया, फेर अब तो लोग खाना बनाते हैं, बोजन का बाती कतल है, बोजन हो गया, और अगर वो कहा जाना, बेट, तो आप समझ जाना, कि आज अगर आपने इस बेट के बाद मुह खोला ना, तो कल आपके लिए गेट बंद हो सकता है, इसलिए सामती रखना, बा बादी में, यह आखें बहुत कुछ बोलती है, यह हमारी आखें अगर सामने वाले को देखती हैं, तो बहुत कुछ, चाड़क ने तो कहा है ना, जब कोई नजर जुका ले, और छुप छुप के देखे, तो समझ ले ना, उसे आप से प्यार हो गया है, और अगर जब कोई आपकी आखों में देखे, और मंद मुश्कालने, तो आप समझ ले ना, उसे आपकी तरक्की से जलब हो गई है, थोड़ा सानती रखो, दिन में खूब मेहनद कराई है, तीक है, यानि बादी लेंगिवत, आज ब्रज की बालाओं ने कहा, ओके, हमारे और कनया तेरे बीच आपकी में सत्रू या मुरलिया है न, यही है मेरी सोतन, कई-कई वालक तो नू कहते है, या मोबाइल है न, एक बार देखे, दो बार देखे, ना सुने वले या सोतन को बाजू में रखते की नहीं, पत्नी से जो दूर करे पति को वही उसकी सोतन, चाहे पडोसन हो या मोब अब ब्रज की बालाओं ने कहीं दिया, यह मोबाइल है न, आपन बैठे है न, आप बैठे हो, कई बार हमारे एक संबंदी है, अगर वो बैठे और फोन किसी का आगया, अब हो जाता है कई बार आवस्य कैसे तो मैं फोन बहुत यावाइट करने लगाओं, है न, उसके बा बालाओं ने किया और कनहिया के बंसरी चुराली, और आज मेरे कनहिया की सहथ तक जोकियों से बालने लगे, आज दैडारो